नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में संपूर्ण मध्यकालीन भारत के इतिहास के 110 प्रश्न को डिस्कस करेंगे, जो आपके आगे आने वाले सत्तरवें BPSC, BPSC teacher, CDPO, Bihar दरोगा, Bihar Police इत्यादि एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इसका पीडीएफ के Telegram group join कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। ठीक है, अगर इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिएगा तो लगभग आपका जो मध्यकालीन भारत है कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन।
गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का प्रथम शासक था, जिसका शासनकाल 1206 से 1210 तक रहता है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है तुर्क जनजाति से इसका संबंध था और बचपन में इसे निशापुर के काजी फ़खरुद्दीन अब्दुल अजीज काकी ने एक दास के रूप में खरीदा था और बाद में इसे गजनी लाया गया, जहां इसे मोहम्मद गौरी दास के रूप में खरीद लेता है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि कुतुबुद्दीन ऐबक को कुरान खां बोला जाता है, क्योंकि जो कुरान का पाठ है इसे बहुत सुरीली ढंग से करता था, इस कारण से कुतुबुद्दीन ऐबक को कुरान खां बोला गया है। अगला पॉइंट इसमें है कि वह दिल्ली का पहला तुर्क शासक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दिल्ली का पहला तुर्क शासक कौन है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है अपना राज्याभिषेक मोहम्मद गौरी के मृत्यु के तीन महीने बाद जून 1206 में करवाया था। और आपको ध्यान रखना है कि सुल्तान की उपाधि धारण नहीं करता है, बल्कि मलिक और सिपा सलार की उपाधि से अपने आप को संतुष्ट करता है। आपसे पूछा जाएगा कि कुतुबुद्दीन ऐबक को दास्ता से मुक्ति किसके द्वारा दी गई? तो गयासुद्दीन के द्वारा दिया गया। और कब दिया गया? तो 1208 में दिया गया था। अगला पॉइंट है, कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी थी, तो कहाँ थी? लाहौर थी, जो वर्तमान में पाकिस्तान में स्थित है। ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? मस्जिद, मंदिर, संत की झोपड़ी, मीनार। तो एक मस्जिद है ढाई ढाई दिन का झोपड़ा। इसका निर्माण किसके द्वारा शुरू करवाया गया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसका निर्माण शुरू करवाया गया था। तो यहाँ पर लिखा गया है, अपनी उदारता के कारण कुतुबुद्दीन ऐबक इतना अधिक धान धन दान करता था कि उसे लाख वक्स लाखों को दान देने वाले के नाम से पुकारा गया है। तो आपसे भी सवाल पूछ सकता है कि लाख वक्स किसे बोला गया है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को बोला गया है। क्यों बोला गया है? क्योंकि लाखों का धन आपके दान करता था। फरिश्ता ने लिखा है कि यदि व्यक्ति किसी की दानशीलता की प्रशंसा करते थे तो उसे अपने युग का ऐबक पुकारते थे। इसके एक उपाधि कुरान खां भी थी। सिंपल याद रखना है कि जो कुतुबुद्दीन ऐबक है उसे कुरान खां भी और लाख बख्श भी बोला जाता था। ऐबक को साहित्य से अनुराग था और स्थापत्य कला में रुचि थी। तत्कालीन विद्वान हसन निजामी और फ़ख्र ए मुदबिर को उसका संरक्षण प्राप्त था। उन्होंने ऐबक को अपने ग्रंथ समर्पित किए थे। हसन निजामी ने ताज उल मासिर की रचना की थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपसे पूछेगा कि हसन निजामी ने किस पुस्तक की रचना की थी? ताज उल मासिर पुस्तक की रचना की थी। ऐबक ने दिल्ली में कुब्बत उल इस्लाम और अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण करवाया। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दिल्ली में करवाता है कुब्बत उल इस्लाम जब मस्जिद का, जबकि अजमेर में ढाई दिन के झोपड़ा मस्जिद का निर्माण करवाता है। उसने दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार का निर्माण कार्य प्रारंभ किया, जिसे इल्तुतमिश ने पूरा करवाया। ध्यान से याद रखिएगा। कुतुब मीनार किसके द्वारा पूरा किया गया? तो भी आपने देखा कि इल्तुतमिश के द्वारा इसे पूरा करवाया गया था। भारत में मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? तो ये प्रदान किया था कुतुबुद्दीन ऐबक को। बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? तो बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता बख्तियार खिलजी था। इसके बारे में जान लीजिए। मोहम्मद गौरी के एक साधारण दास इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी ग्यारह सौ तिरानवे से बारह सौ दो के मध्य बिहार की विजय की तथा नालंदा एवं विक्रमशिला बिहार को तहस नहस कर राजधानी उदंतपुरी पर कब्जा कर लिया। उसने ग्यारह सौ अंठानवे से बारह सौ तीन के आसपास बंगाल पर आक्रमण किया। उस समय वहाँ का शासक लक्ष्मण सेन था। यह सवाल आपके एग्जाम में पूछता है। वह बिना युद्ध किए ही भाग निकला। तुर्की सेना ने राजधानी नादिया में प्रवेश कर बुरी तरह लूटपाट की। राजा की अनुपस्थिति में नगर ने आत्मसमर्पण कर दिया। लक्ष्मण सेन ने भागकर दक्षिण बंगाल में शरण ली और वहीं कुछ समय तक शासन करता रहा। प्रसिद्ध पर्शियन इतिहासकार मिनहाजुद्दीन सिराज ने अपनी पुस्तक तबकात ए नासरी में बिहार में उसके हमलों के बारे में विस्तार से वर्णन करता है। तो आपको याद रखना है, आपसे पूछा जाएगा कि मिनहाजुद्दीन सिराज की पुस्तक का नाम क्या है, तो तबकात ए नासरी आपकी किताब का नाम है, जिसमें बिहार में जो हमला करता है उसका जिक्र किया गया है। बिहार पर बख्तियार खिलजी के हमले का पहला विवरण प्राप्त हुआ है, तो कहाँ पर प्राप्त हुआ है? तो तबकात ए नासरी में प्राप्त हुआ है। तबकात ए नासरी में प्राप्त हुआ है और इसके लेखक का नाम कौन है? तो मिनहाजुद्दीन सिराज आपके इसके लेखक का नाम है।
नालंदा बिहार का विध्वंस किया था तो किसके द्वारा किया गया? तो बख्तियार खिलजी के द्वारा किया गया था। बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो वास्तविक संस्थापक आपके हैं इब्न बख्तियार खिलजी था। मुस्लिम शासक जिसका साम्राज्य दारू उल इस्लाम का एक भाग माना जाता था, तो किसका? तो इल्तुतमिश का। इसे दोबारा देखिएगा, मुस्लिम शासक जिसका साम्राज्य दार उल इस्लाम का एक भाग माना जाता था, तो किसके बारे में बोला गया है? तो इल्तुतमिश के बारे में बताया गया है। इल्तुतमिश के काल में बारह सौ उनतीस में बगदाद के खलीफा ने इल्तुतमिश को खिल्लत प्रदान की। अब सल्तनत सैद्धांतिक रूप से बगदाद के खलीफा के अधीन दार उल इस्लाम का एक भाग बन गया था। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार किसे नियुक्त किया? तो आपको ध्यान रखना है, ये नियुक्त किया गया था मलिक जानी को नियुक्त किया था। इल्तुतमिश ने बिहार शरीफ एवं बाढ़ पर अधिकार कर राजमहल की पहाड़ियों में तेलियागढ़ी के समीप हिसामुद्दीन एवाज को पराजित किया। एवाज ने इल्तुतमिश की अधीनता स्वीकार कर ली। इल्तुतमिश ने एवाज के स्थान पर मलिक जानी को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया। राजत्व के उसके सिद्धांत प्रतिष्ठा, शक्ति और न्याय के सिद्धांतों पर आधारित थे। बलबन के बारे में यह शब्द किसने कहा है? तो यह शब्द बोला गया है जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा, जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा बोला गया है। बलबन के बारे में जियाउद्दीन बर्नी यह कहता है कि राजत्व के उसके सिद्धांत प्रतिष्ठा, शक्ति, न्याय के सिद्धांतों पर आधारित थे। ध्यातव्य है कि बलबन दिल्ली सल्तनत काल के दौरान गुलाम वंश का एक शासक था। उसने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी। तो आपसे पूछा जाएगा कि रक्त और लौह की नीति किसके द्वारा अपनाया गया था? तो बलबन के द्वारा अपनाया गया था। भारत के एकीकरण के बाद वह मध्य पूर्व और पश्चिमी एशिया को एक करना चाहता था, जो एक विश्व साम्राज्य की स्थापना की ओर एक महत्वपूर्ण कदम था। आरपी त्रिपाठी ने मुगलकालीन भारत के किस सम्राट के बारे में यह लिखा है? तो किसके बारे में लिखा गया है? तो अकबर के बारे में लिखा गया है। अलाउद्दीन दिल्ली का प्रथम तुर्की सुल्तान था, जिसे धर्म को राज के अधीन लाने का और ऐसे घटकों से परिचय कराने का श्रेय जाता है जो सैद्धांतिक रूप से राज को धर्मनिरपेक्ष बनाते हैं। यह शब्द किसने लिखा है? यह शब्द किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह शब्द लिखा गया है आपका ए एल श्रीवास्तव के द्वारा, ए एल श्रीवास्तव के द्वारा लिखा गया है। इसे पढ़ लीजिएगा एक बार यहाँ पर अब भी कि ए एल श्रीवास्तव अलाउद्दीन खिलजी के बारे में लिखता है कि अलाउद्दीन दिल्ली का प्रथम तुर्की सुल्तान था जिसने धर्म को राज के अधीन लाने का और ऐसे घटकों से परिचय कराने का श्रेय जाता है जो सैद्धांतिक रूप से राज को धर्मनिरपेक्ष बनाते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वह प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने शासन के सिद्धांत थ्योरी ऑफ किंगशिप को राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत थ्योरी ऑफ डिवाइन राइट के समान प्रतिपादित किया था? तो किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो बलबन के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। यहाँ पर आप इसे पढ़ लीजिएगा, ठीक है ना। अच्छा, पढ़ लीजिए एक बार। बलबल बलबन प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने शासन के सिद्धांत को राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत के समान प्रतिपादित किया था। इसके अनुसार सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व नियाबत एक खुदाई है और उसका स्थान पैगंबर के पश्चात है। राजा जिल्ले अल्लाह या जिल्ले इलाही अर्थात ईश्वर का प्रतिबिंब है। उसने पुत्र बुगरा खां से कहा था, सुल्तान का पद निरंकुशता का सजीव प्रतीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछेगा कि बलबन किससे बोला था कि सुल्तान का पद निरंकुशता का सजीव प्रतीक है, तो आपको याद रखना है अपने पुत्र बुगरा खां से ये बात बोला था। किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई? तो बलबन के द्वारा अपनाया गया था लौह एवं रक्त की नीति। तुगरिल खां ने किसके शासनकाल के दौरान विद्रोह किया था? तो आपको ध्यान रखना है ये किया था बलबन के शासनकाल के दौरान, बलबन के शासनकाल के दौरान किया था। तुगरिल खां ने बलबन के काल में विद्रोह किया था। यह विद्रोह बंगाल के अमीन खान की नियुक्ति के विरोध में हुआ था। कालांतर में बलबन के बंगाल अभियान से डरकर तुगरिल खां भाग गया। जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा है? तो बर्नी ने यह कथन जो है अलाउद्दीन खिलजी के लिए बोला है, अलाउद्दीन खिलजी के लिए बोला है। जियाउद्दीन बर्नी ने उक्त कथन जो है अलाउद्दीन खिलजी के लिए कहा है। अलाउद्दीन दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने धर्म पर राज का नियंत्रण स्थापित किया। धर्म पर जो है किसका नियंत्रण स्थापित कर दिया? राज का। पहले क्या था, जो धर्म था उसका नियंत्रण राज पर होता था, लेकिन जो आपके अलाउद्दीन खिलजी है उल्टा कर दिया, राज का नियंत्रण धर्म पर कर दिया। इस संदर्भ में अपनी नीति की व्याख्या करते हुए वह स्वयं कहता है कि मैं नहीं जानता कि कानून की दृष्टि से क्या उचित है और क्या अनुचित है। मैं राज की भलाई अथवा अवसर विशेष के लिए जो उपयुक्त समझता हूँ उसी को करने की आज्ञा देता हूँ। अंतिम न्याय के दिन मेरा क्या होगा मैं नहीं जानता। अलाउद्दीन ने राजपद के विषय में बलबन के विचार को पुनः जीवित किया। वह राजा की सार्वभौमिकता में विश्वास रखता था, जो पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व मात्र है। उसने अपनी शक्ति की वृद्धि के विषय में खलीफा की अनुमति लेना आवश्यक समझा, इसलिए उसने खलीफा से अपने पद की मान्यता प्राप्त करने के संबंध में कोई याचिका नहीं की। उसने अपने आप को यामिन उल खिलाफत नासरी अमीर उल मुमनिन बताया। इस प्रकार अलाउद्दीन दिल्ली का पहला सुल्तान था जिसने धर्म को राजनीति में हस्तक्षेप हस्तक्षेप करने, हस्तक्षेप नहीं करने दिया। अलाउद्दीन उलेमा वर्ग के प्रभाव से मुक्त रहा, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट पॉइंट। इनमें से किसने खलीफा की शक्ति का विरोध किया? तो देखिए खलीफा की शक्ति का विरोध कोई नहीं करता है, तो उपरोक्त में से कोई नहीं हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसे आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा, है ना। अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई, उसका नाम क्या है? तो जफर खां उसका नाम है। इनमें से किसने हुमायूं को यह प्रस्ताव दिया था कि यदि उसे बंगाल पर अधिकार करने दिया गया तो वह बिहार को समर्पित कर देगा और 10 लाख दिनार की वार्षिक श्रद्धांजलि अर्पित करेगा? तो ये आपके जो है किसके द्वारा प्रस्ताव दिया गया था? तो ये प्रस्ताव दिया गया था आपके शेर खां के द्वारा, ठीक है, शेर खां के द्वारा यह प्रस्ताव दिया गया था, जिसे शेर शाह भी बोला जाता है बाद में। रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है। उनके पति का नाम क्या है? जो आपके रानी पद्मिनी है उनके पति का नाम क्या है? तो राणा रतन सिंह उनके पति का नाम है, ठीक है। पद्मिनी की कहानी का आधार 1540 में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित काव्य पुस्तक पद्मावत है। इसके अनुसार पद्मिनी चित्तौड़ के राणा रतन सिंह की अत्यंत सुंदर और विदुषी पत्नी थी। अमीर खुसरो ने खुसरो ने सुलेमान और रानी सैबा के प्रेम प्रसंग का उल्लेख अपने ग्रंथ में किया था और उसने अपने संकेतों में अलाउद्दीन की क्षमता सुलेमान से तथा पद्मिनी की तुलना सैबा से की थी। संभवतः इसी आधार को मानकर मलिक मोहम्मद जायसी ने पद्मावत की रचना की और राणा रतन सिंह की पत्नी पद्मिनी की कहानी आपकी बनती है। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो रामचंद्र देव था, रामचंद्र देव था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे एक बार आप देख लीजिए कि अलाउद्दीन के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक रामचंद्र देव था। 1206 में देवगिरी के शासक रामचंद्र देव ने अलाउद्दीन के सफल आक्रमण से बाध्य होकर उसे प्रतिवर्ष एलिचपुर की आय भेजने का वादा किया, परंतु 1305 अथवा 1306 ईस्वी में उसने उस कर को दिल्ली नहीं भेजा, जिस कारण 1307 में अलाउद्दीन ने मलिक कफूर के नेतृत्व में सेना देवगिरी पर आक्रमण करने के लिए भेजी। राजा रामचंद्र देव युद्ध में पराजित हुआ और उसने आत्मसमर्पण कर दिया। किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित हुई? तो ये विकसित हुआ अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल में, अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल। अलाई दरवाज़ा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया है? तो अलाई दरवाज़ा का निर्माण जो है ये आपके अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा दिल्ली में करवाया गया है। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि कुतुब मीनार के यह आपके निकट में था। इसका निर्माण जो है अलाई दरवाज़ा का लाल पत्थरों तथा संगमरमर के द्वारा हुआ है। यह 1311 ईस्वी में बनकर तैयार हुआ। इल्तुतमिश के मकबरे की तरह इसमें एक चौकोर बड़ा कमरा है जिसकी छत पर एक गुंबद है और इसके चारों दीवारों में एक मेहराबदार प्रवेश द्वार है, है ना। अगला पॉइंट है कि दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? फिरोज शाह तुगलक के द्वारा सबसे अधिक नहरों का निर्माण किया गया था। फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफ़ा क्या था? दार उल सफ़ा क्या था? तो एक खैराती अस्पताल था, एक आपकी खैराती अस्पताल था, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया? तो ये दिलवाया गया है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा दिलवाया गया है। निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? तो सबसे अधिक गुलाम जो है फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में है। बोला जाता है कि 1,80,000 के आसपास आपके गुलाम थे, ठीक है ना। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो गुलाम था उसके देखभाल के लिए एक अलग आपके विभाग बनाया गया, दीवान ए बंदगान बनाया गया था, एक अलग विभाग।
निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय किया? तो ये उपाय किया गया है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो फिरोज शाह तुगलक है टोटल आपके 1200 बाग लगवाया था। साथ ही जो अलाउद्दीन खिलजी का 30 पुराने बाग था उसे फिर से लगवाया था। फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक भारत में किस राजा के शासनकाल में आया था? तो देवराय सेकेंड के शासनकाल में आया था। और साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो देवराय सेकेंड है विजयनगर के संगम वंश का शासक है।
फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक संगम वंश का सबसे प्रतापी शासक देवराय सेकेंड के शासनकाल में विजयनगर आया था। उसने अपने यात्रा वृत्तांत मतला उस सदाइन व मज्म उल बहरीन में देवराय सेकेंड के शासनकाल का वर्णन किया है। तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ? तो इसके बाद आपका सैयद वंश का राज स्थापित होता है। तैमूर के आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में, तो तैमूर के आक्रमण ने तुगलक शासन को कमज़ोर कर दिया। चौदह सौ बारह ईस्वी में नसरुद्दीन की मृत्यु के साथ ही तुगलक वंश का अंत हो गया। तो याद रखिएगा, तुगलक वंश का अंतिम शासक नसरुद्दीन है। चौदह सौ तेरह ईस्वी में सरदारों ने दौलत खां को दिल्ली का सुल्तान चुना, परंतु दौलत खां के सूबेदार खिज्र खां ने पराजित कर दिया। वह तैमूर द्वारा नियुक्त लाहौर का सूबेदार था। तैमूर के आक्रमण के बाद चौदह सौ चौदह ईस्वी में उसने दिल्ली पर अधिकार कर नए वंश सैयद वंश की नींव डाली। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने एक नगर बसाया जहां अब आगरा है? तो ये बसाया गया है सिकंदर लोदी के द्वारा। सत्रह जुलाई चौदह सौ नवासी को निजाम खां सुल्तान सिकंदर शाह के उपनाम से सिंहासन पर बैठा है। पहले इसका नाम निजाम खां था। वह लोदी वंश का महानतम शासक था। पंद्रह सौ चार में सिकंदर लोदी ने राजस्थान के शासकों पर नियंत्रण के उद्देश्य से यमुना नदी के किनारे आगरा नामक नवीन नगर बसाया। किनारे आगरा नामक नवीन नगर आपके बसाता है, ठीक है। इसे अपनी राजधानी बनाया। उसने कृषि और व्यापार की उन्नति के लिए प्रयत्न किया। नाप का पैमाना गज ए सिकंदरी उसी के समय में प्रारंभ किया गया। उसने निर्धनों के लिए मुफ्त भोजन की व्यवस्था की, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके समय में योग्य व्यक्तियों की एक सूची बनाकर प्रत्येक छह माह पश्चात उसके सामने प्रस्तुत की जाती थी। वह शिक्षित और विद्वान था। उसके स्वयं के आदेश से आयुर्वेदिक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किया गया, जिसका नाम फरहंते सिकंदरी रखा गया। उसके समय में गायन विद्या का एक श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत ए सिकंदर शाही की रचना हुई। सिकंदर लोदी शहनाई सुनने का बड़ा शौकीन था। वह गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था। सारे पॉइंट आपके वी आई थे। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो हरिहर और बुक्का थे। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस में किया गया है। जब विजयनगर साम्राज्य की स्थापना दक्षिण में किया गया तो उस समय दिल्ली के सुल्तान कौन थे? तो मोहम्मद बिन तुगलक उस समय दिल्ली के सुल्तान थे। साथ ही आपको ध्यान रखना है कि जो विजयनगर साम्राज्य है इसकी राजधानी हम्पी है। अब बोलेगा कि हम्पी किस नदी किनारे है? तो तुंगभद्रा नदी किनारे स्थित है।
विजयनगर के उस पहले शासक की पहचान करें जिसने बहमनियों से गोवा छीना, उस शासक का नाम क्या है? तो उसका नाम है हरिहर सेकेंड। क्या नाम है? हरिहर सेकेंड उसका नाम है। तेरह सौ सत्तर ईस्वी में बुक्का की मृत्यु के बाद उसका पुत्र हरिहर द्वितीय सिंहासन पर बैठा। उसने महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण की। उसने कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीता और श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूल किया। बहमनी राज से भी उस, उसका संघर्ष हुआ। तेरह सौ सत्तर ईस्वी में सुल्तान मुजाहिद ने उसके राज पर आक्रमण किया, किंतु सफल नहीं हुआ। हरिहर सेकेंड की सबसे बड़ी सफलता पश्चिम में बहमनी राज से बेलगांव व गोवा छीनना था। वह शिव का उपासक था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। शिव उस समय देखिए एक विरूपाक्ष मंदिर था जो शिव का मंदिर था, तो शिव का उपासक था हरिहर सेकेंड। ठीक है। विजयनगर के राजा कृष्ण देव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस राजा के साथ लड़ा था? तो कुली कुतुब शाह, कुली कुतुब शाह के साथ में लड़ा था। विजयनगर के राजा कृष्ण देव राय ने गोलकुंडा का युद्ध गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा। गोलकुंडा में कुली कुतुब शाह की स्थापना कुली कुतुब शाह ने की थी। आपसे पूछेगा कि जो कुतुब शाही वंश है इसकी स्थापना कौन किया था? तो कुली कुतुब शाह ने आपके कुतुब शाही वंश की स्थापना किया था। जब कृष्णदेव राय उड़ीसा के साथ युद्ध में व्यस्त था तब कुतुब शाह ने विजयनगर की सीमा पर स्थित पांगल और गुंटूर के दुर्ग पर आक्रमण किया तथा बारंगल, कोटबिदु आदि के किले आपके जीत लिया। इसके पश्चात उसने विजयनगर पर आक्रमण करने का प्रयास किया। कृष्ण देवराय और कुतुब शाह के बीच संघर्ष हुआ। कुतुब शाह की सेना आपके पराजित होती है। आपसे एक पॉइंट पूछेगा कि जो विजयनगर साम्राज्य है, पूरे विजयनगर साम्राज्य है, उसमें कितना वंश शासन किया? तो आप लोग बताइएगा चार वंश। और चार वंश का नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। जो आपके चार वंश है, चार वंश में सबसे जो प्रतापी शासक है, सबसे महान शासक कौन है? तो कृष्ण देवराय आपके सबसे महान शासक है। विजयनगर साम्राज्य के वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो मुख्य विशेषता थी भू राजस्व। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। विजयनगर राज को विभिन्न स्रोतों से आय प्राप्त होती थी। भू राजस्व, संपत्ति कर, व्यापारिक कर, और व्यवसायिक कर, उद्योगों पर लगाए गए जाने वाले कर, सामाजिक और सामुदायिक कर तथा अपराधों के लिए आरोपित अर्थदंड से भी आपके विजयनगर साम्राज्य को आपको राजस्व मिलता था। भूमि का भली भांति सर्वेक्षण किया जाता था और उपज का एक बटा सिक्स भाग भूमि कर के रूप में वसूल किया जाता था। विष्ट भूमि कर था, इसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। विष्ट अगर जो यूपीएससी देते होंगे तो याद रखिएगा। विष्ट भूमि, जो विष्ट है उसे बोलते हैं भूमि कर। नामक कर राज्य की आय का प्रमुख स्रोत था। केंद्रीय राजस्व विभाग को अठानवे कहा जाता था, है ना, अठानवे कहा जाता था। विजयनगर साम्राज्य का अवशेष कहाँ मिला है? तो हम्पी में मिला है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम्पी के खंडहर वर्तमान कर्नाटक में स्थित विजयनगर साम्राज्य की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं। विजयनगर काल में बना विरूपाक्ष मंदिर यहाँ पर अवस्थित है। हम्पी यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल है। कब शामिल किया गया है? तो उन्नीस सौ छियासी में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कब शामिल किया गया है? उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है ना। अच्छा, खोजा किसके द्वारा गया था? तो आपको याद रखना है कि अठारह सौ ईस्वी में जो है ये खोजा गया था मैकेंजी के द्वारा। किसके द्वारा? मैकेंजी के द्वारा खोजा गया था। दीवान ए अर्ज विभाग संबंधित था, तो किससे संबंधित है? तो रक्षा विभाग से संबंधित है। दीवान ए अर्ज अथवा आरिज ए मुमालिक सल्तनत काल में सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी होता था और आरिज ए मुमालिक का विभाग ही दीवान ए अर्ज कहलाता था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो आरिज ए मुमालिक का विभाग ही क्या कहलाता था? दीवान ए अर्ज कहलाता था। इस विभाग की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो बलबन के द्वारा किया गया था। शिवाजी की राजधानी कहाँ थी? तो शिवाजी की राजधानी आपकी रायगढ़ थी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलह सौ चौहत्तर में शिवाजी ने अपना राज्याभिषेक कराया तथा छत्रपति की उपाधि धारण की, रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया। उस युग के महान विद्वान बनारस के पंडित जिनका नाम है विश्वेश्वर उर्फ गंगा भट्ट ने उन्हें क्षत्रिय घोषित करते हुए उनका राज्याभिषेक करवाया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बहमनी राज का संस्थापक कौन था? जो कि बहमनी राज है, इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो अलाउद्दीन हसन के द्वारा किया गया है, अलाउद्दीन हसन के द्वारा। दक्कन के अमीरान ए सदाह के विद्रोह के परिणाम स्वरूप मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के अंतिम दिनों में बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई। जफर खां हसन गंगू तेरह सौ सैंतालीस से तेरह सौ अंठावन नामक एक सरदार ने अलाउद्दीन हसन बहमन शाह की उपाधि धारण करके तेरह सौ सैंतालीस में सिंहासनारूढ़ हुआ और बहमनी साम्राज्य की नींव डाली। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और बोलेगा कि जो बहमनी साम्राज्य है इसकी स्थापना कब होता है, तो तेरह सौ सैंतालीस में इसका स्थापना होता है। उसने गुलबर्गा को अपने नव स्थापित साम्राज्य की राजधानी बनाई। ये भी इंपॉर्टेंट है कि जो बहमनी साम्राज्य है इसकी राजधानी कहाँ थी, तो गुलबर्गा थी। उसका नाम अहसानाबाद, अहसानाबाद जो आपके गुलबर्गा था, बाद में इसका नाम को अहसानाबाद रखा। अपने साम्राज्य के शासन के लिए उसने इसे चार तरफों अथवा प्रांतों में विभाजित किया, गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर। और बाद में ये सारे आपके अलग भी हो जाते हैं। प्रत्येक प्रांत एक शासक के अधीन था। गुलबर्गा का प्रांत सबसे महत्वपूर्ण था, इसमें बीजापुर भी आपके सम्मिलित था। दक्षिण के हिंदू शासकों को उसने अपने अधीन किया तथा अपने अनुयायियों को पद और जागीर प्रदान करने की नई प्रथा प्रारंभ की। उसने हिंदुओं से जजिया ना लेने का आदेश दिया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सरजामी प्रथा किससे संबंधित है? जो सरजामी प्रथा है इसका संबंध है मराठा भूराजस्व प्रथा से, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर को इंगित करता है? तो कौन इंगित करता है भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर? तो इसमें समझिएगा आप, खराज, उसके बाद उस्र, मुक्तई, ये तीनों आपके भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर है। जबकि जो खुम्स है ये लूट का माल है। क्या है? लूट का माल है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप पढ़ लीजिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक बार पढ़ लीजिए क्योंकि यहाँ से सवाल पूछता ही है। खराज, उस्र और मुक्तई भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर को इंगित करते हैं, जबकि खुम्स या खम्स भूमि उत्पाद पर लगने वाला कर नहीं था, अपितु खुम्स लूट का धन था। क्या था? लूट का धन था। खुम्स युद्ध में शत्रु राज की जनता से लूट से प्राप्त होता था। इस लूट का चार बटे पाँच भाग सैनिकों में बांट दिया जाता था और शेष एक बटा पाँच भाग राजकोष में जमा होता था, राजकोष में जमा होता था। किंतु अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक ने चार बटे पाँच भाग राजकोष में दिया और एक बटे पाँच भाग सैनिकों में बांटा। सिकंदर लोदी ने गड़े हुए खजाने में कोई हिस्सा नहीं लिया। ये भी सवाल आपके एग्जाम में पूछता है।
किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया? तो किसके द्वारा दावा किया गया है? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा दावा किया गया था। अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने भूराजस्व नीति में कुछ परिवर्तन किए। उसने उपज का 50% भूराजस्व के रूप में निश्चित किया, जिसे अनाज के रूप में लेने के लिए जोर दिया गया। इससे पूर्व बलबन और इल्तुतमिश ने भूराजस्व उपज की एक तिहाई से एक तिहाई दर से अधिक नहीं लिया था। मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भी भूमि कर की दर अलाउद्दीन की भांति 50% की ही थी, लेकिन जहां अलाउद्दीन ने राजस्व निर्धारण भूमि पैमाइश के आधार पर किया था, वहीं मोहम्मद बिन तुगलक ने बिना पैमाइश के अनुमान के आधार पर राजस्व निर्धारित किया था। यद्यपि इस प्रश्न में जो आपके विकल्प है सी और डी दोनों सही है, किंतु बिहार लोक सेवा आयोग ने जो है अंतिम उत्तर में से सी माना है, तो सी आप देख लीजिए, सी आपके हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि ये पहले आया था और पहले लागू किया था, इस कारण से इसका आंसर आपके सी दिया गया है। और जो मोहम्मद बिन तुगलक है ये आपके बाद में आता है और बाद में लागू करता है 50% आपके राजस्व। शेख बहाउद्दीन जकारिया किस संप्रदाय के थे? इनका संबंध जो है किस संप्रदाय से? तो सुहरावर्दी संप्रदाय से इनका संबंध है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन शासकों में से किसने अपनी सैन्य टुकड़ियों को 200, 250, 500 की इकाइयों में विभाजित किया था? तो किसके द्वारा किया गया था? तो इसमें ध्यान रखना है कि यह किया गया था आपके इस्लाम शाह और शेर शाह के द्वारा, इस्लाम शाह और शेर शाह के द्वारा। तो एक से अधिक ऑप्शन आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो इस्लाम शाह शेर शाह का पुत्र था, पूछेगा इस्लाम शाह कौन था? तो शेर शाह का पुत्र था। इस्लाम शाह ने पूरे उत्तर भारत में लगभग 8 वर्ष तक शासन किया। उसकी मृत्यु 1553 में हुई। इस्लाम शाह ने अपनी सैन्य टुकड़ियों को 50, 200, 250, 500 की इकाइयों में विभाजित किया। संभवतः शेर शाह के समय में भी सैन्य विभाजन की यही प्रणाली प्रचलित थी। ज्ञातव्य है कि इसका जो बिहार लोक सेवा आयोग है इसका आंसर क्या माना है? ई है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि जवाबित का संबंध किससे है? जवाबित का संबंध किससे है? तो राज कानून से इसका संबंध है। जवाबित का संबंध राज के कानून से था। सल्तनत काल के सिक्के, टंका, ससगनी एवं जीतल किन धातुओं के थे, किन किन धातु का आपके बना हुआ था? तो जो टक, जो टंका था चांदी का बना हुआ था, ससगनी चांदी का, और आपके जीतल आपके तांबा का बना हुआ था। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि एक टंका एवं जीतल का अनुमान, अगर एक टंका है तो उसमें आपके 18 जीतल आ जाएगा, ठीक है, 18 जीतल आपके आ जाएगा। और यहाँ पर आप समझें कि टंका कौन था, तो टंका आपके चांदी था, जबकि जीतल क्या था, तांबा था, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट ये फैक्ट है। भारत में कागज़ का प्रयोग कब, कब से प्रारंभ हुआ? भारत में जो है कागज़ का प्रयोग कब से प्रारंभ हुआ? तो बारहवीं शताब्दी से आपके प्रारंभ होता है। तो विश्व में सर्वप्रथम कागज़ का आविष्कार चीन में हुआ था। भारत में कागज़ का प्रयोग बारहवीं शताब्दी में प्रारंभ हुआ। आशुतोष संग्रहालय कलकत्ता में 1105 ईस्वी का पेपर संरक्षित किया गया है, जिसका शीर्षक पंच रक्षा है। यह भारत में कागज़ का सबसे प्राचीन प्रमाण है। तबकात ए नासरी का लेखक कौन है? तबकात ए नासरी का लेखक कौन था? तो इसका लेखक था मिनहाज उस सिराज था। मिनहाज उस सिराज था। तबकात ए नासरी का लेखक मिनहाज उस सिराज था, जो सुल्तान नसरुद्दीन को समर्पित किया, किया गया है। यह ग्रंथ 23 अध्यायों में है। रॉबर्टी ने इसकी अंग्रेजी में अनुवाद किया। इस पुस्तक में मोहम्मद गोरी की भारत विजय का प्रत्यक्ष वर्णन मिलता है। ज्ञातव्य है कि मिनहाज प्रथम इतिहासकार है जिसने कहा था कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम की मुद्राएं प्रसारित की और खुतबा पढ़वाया। सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने कि उन्होंने जो है अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भक्ति आंदोलन के संतों का आचार बहुत ऊंचा था। उसमें से बहुतों ने देश का, देश का भ्रमण किया और वे कई प्रकार के लोगों से मिले जिनके विचार भिन्न थे। उन संतों ने साधारण लोगों की भाषाओं को उन्नत करने में अपना योगदान दिया। उन्होंने हिंदी, पंजाबी, बंगला, तेलुगु, कन्नड़, तमिल इत्यादि भाषाओं की उन्नति में बहुत योगदान दिया। भक्ति आंदोलन के संत अपने उपदेश क्षेत्रीय भाषाओं में देते थे ताकि वहाँ के लोग उनके उपदेश आसानी से सुन और समझ सके। इस कारण क्षेत्रीय भाषाओं का विकास हुआ। मोहम्मद गोरी गुजरात के चालुक्यों द्वारा कब पराजित हुआ? मोहम्मद गोरी गुजरात के चालुक्यों द्वारा कब पराजित हुआ? तो 1178 में। 1178 में मोहम्मद गोरी 1178 में गुजरात पर आक्रमण किया। इस समय गुजरात का आहिलवाड़ चालुक्य शासक मूलराज सेकेंड था।
उसने अपने भाई भीम टू को सेनापति बनाकर भेजा। साथ में उसकी माता नायिका देवी भी थी। माउंट आबू पर्वत के पास कासहद के मैदान में भीम टू ने मोहम्मद गोरी को पराजित कर दिया और यह मोहम्मद गोरी की भारत में पहली हार थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट। निम्नलिखित में से किस युद्ध में मुख्य विरोधियों का सही उल्लेख नहीं किया गया है? तो हल्दी घाटी का युद्ध महाराणा प्रताप और अकबर के बीच में हुआ था, तो ये तो पॉइंट आपका बिल्कुल ठीक है। पानीपत का प्रथम युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, ये भी ठीक है। पानीपत का दूसरा युद्ध टीपू सुल्तान और मराठा के बीच में, ये आपके गलत है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए, पानीपत का जो प्रथम युद्ध है 21 अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था, जबकि जो हल्दी घाटी का युद्ध है 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच लड़ा गया था। पानीपत का द्वितीय युद्ध नवंबर 1556 में सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य हेमू तथा अकबर की सेना के बीच लड़ा गया, जिसमें अकबर की सेना आपकी विजयी रहती है। दिल्ली सल्तनत के दौरान मुकद्दम या चौधरी पद का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता था? तो इसका इस्तेमाल गांव के सरपंच के लिए किया जाता था, गांव के सरपंच के लिए। तबकात ए नासरी, जिसे कभी-कभी अबुल फजल के अकबरनामा से अधिक विश्वसनीय माना जाता है, जिसके किसके द्वारा लिखा गया, जिसके नहीं, किसके द्वारा लिखा गया है? तो निज़ामुद्दीन अहमद के द्वारा लिखा गया है, निज़ामुद्दीन अहमद के द्वारा लिखा गया है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तबकात ए अकबरी की रचना निज़ामुद्दीन अहमद द्वारा की गई थी। मुगलकालीन इतिहास को जानने में इस रचना की महत्वपूर्ण भूमिका है। इनमें से किस प्रसिद्ध शासक ने अपनी माता के नाम पर विजयनगर के पास नागलपुर की एक उपनगरीय बस्ती की स्थापना की? तो किसके द्वारा किया गया है? तो कृष्ण देव राय के द्वारा किया गया है, जो आपको बता चुके हैं कि विजयनगर साम्राज्य का सबसे महान शासक है और जो इसका शासनकाल है 1509 से 1529 तक इसका शासनकाल रहता है। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा द्वार समुद्र की विजय के लिए किसे नियुक्त किया गया था? अलाउद्दीन खिलजी द्वारा द्वार समुद्र की विजय के लिए किसे नियुक्त किया गया था? तो ये नियुक्त किया गया था मलिक कफूर को नियुक्त किया गया था, मलिक कफूर, ठीक है ना। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा द्वार समुद्र की विजय के लिए मलिक कफूर को नियुक्त किया था। होयसल की राजधानी द्वार समुद्र थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछेगा कि होयसल की राजधानी कहाँ था? तो द्वार समुद्र था। और वहाँ का शासक वीर बल्लाल तृतीय था। दक्षिण भारत की संपूर्ण विजय का श्रेय मलिक कफूर को जाता है।
मोरक्को के यात्री इब्न बतूता का वृत्तांत किस रूप में जाना जाता है? तो रिहला में लिखा गया है, आपको याद रखना है। जो मोरक्को का यात्री है जिसका नाम है इब्न बतूता, ये रिहला नामक एक किताब लिखता है जो इसकी यात्रा वृत्तांत है। ये भारत में मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में आता है और मोहम्मद बिन तुगलक इसे दिल्ली का काजी नियुक्त करता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बीच में इसे जो इब्न बतूता है इसे मोहम्मद बिन तुगलक जेल में भी डाल देता है, लेकिन फिर बाद में रिहा कर दिया जाता है गलतफहमी दूर होने पर। फतेहपुर सीकरी स्थित प्रसिद्ध बुलंद दरवाज़ा जामा मस्जिद का कौन सा प्रवेश द्वार बनता है? तो दोबारा देखिएगा कि फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाज़ा जामा मस्जिद का कौन सा प्रवेश द्वार बनता है? तो ये आपके बनता है दक्षिणी, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसे यहाँ पर आप पढ़ लीजिएगा कि फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाज़ा जामा मस्जिद का दक्षिणी प्रवेश द्वार बनता है। फतेहपुर सीकरी की जामा मस्जिद का निर्माण मुगल शासक अकबर के द्वारा करवाया गया था। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया था? निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया था? तो ये इनकार कर दिया था अलाउद्दीन खिलजी से, तो बे इसका राइट आंसर हो जाएगा। बारह मासा की रचना किसने की थी? तो जो आपके बारह मासा है इसकी रचना की गई थी मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा। मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा बारह मासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी। जायसी की पद्मावत, अखराबट तथा आखिरी कलाम में से पद्मावत का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो आपको ध्यान रखना है जो उसकी मुख्य कारण था वो आपका था उसकी सैन्य कुशलता था। क्या था? सैन्य कुशलता था। ठीक है ना, आप पहले ही जान चुके हैं कि इसका युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था। और साथ ही यहाँ पर एक पॉइंट और भी देख ही लीजिए पूरा इसे कि पानीपत की पहली जो लड़ाई है 21 अप्रैल 1526 को बाबर एवं इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी, जिसमें अपनी सैन्य कुशलता के बल पर बाबर ने विजय प्राप्त की। बाबर की सैन्य संख्या लोदी सेना से कम थी, फिर भी उसकी कुशल सैन्य नीति के चलते विजय श्री ने उसका वर्ण किया। इब्राहिम लोदी स्वयं एक अनुभव शून्य व्यक्ति था। बाबर लिखता है कि वह अनुभवहीन व्यक्ति था जो अपनी गतिविधियों में बड़ी असावधानी रखता था। वह बिना किसी व्यवस्था के आगे बढ़ता, रुकता तथा बिना किसी दूरदर्शिता के संघर्ष में लीन हो जाता है ना।
तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखा गया है? जो तुजुक ए बाबरी है ये आपके तुर्की भाषा में लिखा गया है। किसके द्वारा लिखा गया है? तो बाबर के द्वारा लिखा गया है। मुगल साम्राज्य की आधारशिला रखने वाले ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने अपने जीवन पूरा नाम याद रखेगा, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने अपने जीवन संबंधी घटनाओं को एक ग्रंथ में स्वयं की स्वयं ही लिखा है। इसे तुजुक ए बाबरी कहते हैं। यह किताब तुर्की भाषा में लिखा गया, किंतु तुर्की मुगल दरबार की राजभाषा भाषा नहीं है, तो क्या थी? तो फारसी थी। आपसे पूछेगा कि मुगल दरबार की राजभाषा क्या थी? तो फारसी थी, जबकि किताब जो लिखा गया था वो तुर्की भाषा में लिखा गया था। और आपको ये भी याद रखना है कि जो तुजुक ए बाबरी बुक है इसमें कृष्ण देव राय के बारे में लिखा गया है। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? तो कब किया था? तो ये किया था 1532 ईस्वी में, 1532 ईस्वी में किया था। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 में किया। इस किले को उसने चार महीने तक घेर रखा, जिसके बाद शेर खान ने हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली। इसके अतिरिक्त 1531 ईस्वी में उसने कालिंजर पर आक्रमण किया और 1532 ईस्वी में रायसीना के महत्वपूर्ण किलों को जीत लिया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है ना। लिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया था? तो ये करवाया गया था हाजी बेगम के द्वारा, जो हुमायूं की पत्नी है। हाजी बेगम ने अपने पति हुमायूं के मकबरे का निर्माण दिल्ली में 1565 से बहत्तर में करवाया था। जो आपके हुमायूं का मकबरा है इसे दीन पनाह भी बोला जाता है। इस मकबरे का नक्शा मीरक मिर्जा गयास ने तैयार किया था। जो मीरक मिर्जा गयास हैं ईरानी वास्तुकार थे। श्वेत संगमरमर से बना यह भारत का प्रथम गुंबद वाला मकबरा है। इस मकबरे के परितः एक बाग की रचना हुई है। नेक्स्ट है कि हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो गुलबदन बेगम के द्वारा किया गया था। बाबर की पुत्री गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की थी, जो फारसी भाषा में इंपॉर्टेंट है, भाषा याद रखिएगा, फारसी भाषा में है। बादशाह अकबर ने अकबरनामा के प्रणयन के लिए सामग्री एकत्र करने के उद्देश्य से यह आदेश दिया था कि बाबर तथा हुमायूं के राजकाल के विषय में जिन्हें कुछ भी स्मरण है, मतलब जानकारी है, वह उसे लेखबद्ध करके उसकी सेवा में प्रस्तुत करे। अतः अनेक लोगों ने इतिहास लिखना प्रारंभ किया। गुलबदन बेगम के हुमायूं नामा की रचना भी इसी आदेशानुसार हुई है। हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्ध का तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें। युद्ध स्थलों के नाम नीचे अंकित है, तो देख लीजिए। सबसे पहले देवरा का युद्ध होता है 1532, चौसा का युद्ध 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध 1540, सरहिंद का युद्ध 1555 में होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर सारे लिखा गया है, आप लोग चाहिएगा तो रोक के इसे पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। साथ ही आपको यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जो आपके देवरा का युद्ध है इसमें हुमायूं आपके जीत जाता है अफगानों से, जबकि जो पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का युद्ध होता है उसमें हुमायूं हार जाता है शेरशाह से, ठीक है। और इसमें अपनी जान जो है निजाम नामक भिश्ती के सहयोग से बचाता है हुमायूं। सत्रह मई 1540 को जो है कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध होता है और इसमें जो है शेरशाह विजय होता है, हुमायूं आपके हार जाता है। उसके बाद जो है हुमायूं अपना निर्वासित जीवन इधर उधर भटक के जीते रहता है, ठीक है। उसके बाद है कि 22 जून 1555 को सरहिंद की विजय ने हुमायूं को एक बार पुनः उसका खोया हुआ आपका जो साम्राज्य था, राज था, उसे वापस दिलवा दिया। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले हजरत आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान? तो ये किसके द्वारा बोला जा रहा है? तो शेर शाह सूरी के द्वारा बोला जा रहा है, शेर शाह सूरी के द्वारा। बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित कर शेर खां शेर शेर शाह सूरी ने हजरत आला की उपाधि धारण की थी। पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित करके उसने शेर शाह की उपाधि धारण की तथा अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और सिक्का चलवाया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो शेरशाह का मकबरा आपके बिहार के सासाराम में स्थित है। तो शेरशाह का मकबरा बिहार के रोहतास जिले में सासाराम नामक स्थान पर एक तालाब के बीच ऊंचे चबूतरे पर बना है। कालिंजर युद्ध 1545 में होता है। तो कालिंजर युद्ध 1545 के दौरान घायल हो जाने से शेरशाह की मृत्यु हो गई। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? तो हकीम खान थे। तो से इसका राइट आंसर हो जाएगा। हल्दी घाटी का युद्ध 1576 में महाराणा प्रताप और मुगल सेनापति मानसी एवं आसफ खां के मध्य लड़ा गया। राजपूत योद्धाओं के अलावा राणा की सेना के अग्रभाग का नेतृत्व अफगानों की एक टुकड़ी के साथ हकीम खां सूर कर रहा था। राणा की सेना में भीलों की एक छोटी सी टुकड़ी शामिल थी। यह राणा की मुगलों के साथ आमने सामने की आखिरी मुठभेड़ थी। आगे उसने छापामार युद्ध का सहारा लेता है। अगला पॉइंट है, निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया? तो ये समाप्त किया गया था अकबर के द्वारा।
मुगल शासन व्यवस्था को स्थापित करने का श्रेय अकबर को ही जाता है। उसके केंद्रीय शासन व्यवस्था तथा बादशाह के पद और अधिकारों एवं कर्तव्यों की व्याख्या, उसकी प्रांतीय शासन, उसकी लगान व्यवस्था, उसकी मुद्रा व्यवस्था, उसकी मनसबदारी व्यवस्था आदि सभी को उसके समय में सफलता प्राप्त हुई और वह उसके उत्तराधिकारियों के लिए आधार स्वरूप बनी। अकबर प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने हिंदू और मुसलमानों को निकट लाने का प्रयास किया। अपनी उदार धार्मिक नीति के अंतर्गत उसने पंद्रह सौ बासठ में दास प्रथा, पंद्रह सौ तिरसठ में तीर्थ यात्रा कर और पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर को समाप्त कर दिया गया। ये तीनों पॉइंट आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अपने सामाजिक सुधार के अंतर्गत उसने बाल विवाह एवं सती प्रथा को रोकने का प्रयत्न किया, प्रयास किया। अतः अकबर की लोकप्रियता के कारण कारणों में उपरोक्त चारों बिंदु को सम्मिलित किया जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया, तो कब मिलाया? तो पंद्रह सौ छिहत्तर में मिलाता है। पंद्रह सौ बहत्तर में सुलेमान की मृत्यु के बाद उसका पुत्र दाऊद खां गद्दी पर बैठा। दाऊद खां ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर पटना के मुगल किले पर आक्रमण किया। अकबर ने मुनीम खां को दाऊद पर आक्रमण करने तथा बिहार को जीतने का आदेश दिया। मुनीब खां ने दाऊद को एक युद्ध में पराजित किया तथा पंद्रह सौ चौहत्तर में बिहार पर मुगलों का आधिपत्य हो गया। पराजित होने के बाद दाऊद बंगाल भाग गया, किंतु 12 मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर को टोडरमल, याद रखिएगा, मुजफ्फर खां एवं हुसैन कुली खां ने मिलकर दाऊद को पूर्णतः पराजित किया। इस प्रकार पंद्रह सौ छिहत्तर में बंगाल तथा बिहार को पूर्ण रूप से मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है पंद्रह सौ छिहत्तर। भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ? तो उस समय भारत में शासक कौन था? तो उस समय भारत में शासन आपके अकबर था, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिसंबर पंद्रह सौ निन्यानवे में लंदन में कुछ व्यापारियों ने लॉर्ड मेयर की अध्यक्षता में एक सभा का आयोजन किया। इसमें पूर्व द्वीप समूह के साथ व्यापार की योजनाएं तैयार की गई। इन व्यापारियों ने पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने के आशय से सोलह सौ में एक कंपनी का गठन किया। याद रखिएगा, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है इसका गठन कब होता है? सोलह सौ में। इसका नाम governor and company of merchant of London trading into the East Indies रखा गया, क्योंकि इसे ईस्ट से व्यापार करना था। इसे जॉन कंपनी के नाम से जाना जाता था।
इस दौरान भारत का बादशाह अकबर था, जो अकबर का शासनकाल है 1556 से 1605 तक है। आइन ए अकबरी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखा गया था अबुल फजल के द्वारा लिखा गया था, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि एतमादौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? एतमाउद्दौला का मकबरा जो है आगरा में किसने बनवाया था? तो नूरजहाँ के द्वारा बनवाया गया था, ध्यान रखिएगा आगरा में बना था, ठीक है। तो एतमाउद्दौला का मकबरा नूरजहाँ ने 1622 से 28 के मध्य में अपने पिता की मृत्यु के बाद बनवाया। यह आगरा में यमुना नदी के तट पर स्थित एक अत्यंत आलंकारिक इमारत है। यह चतुर्भुजाकार मकबरा बेदाग सफ़ेद संगमरमर का बना ऐसा पहला मकबरा है जिसमें बड़े पैमाने पर संगमरमर का प्रयोग किया गया है तथा अलंकरण के लिए इस्लामिक भवनों में पहली बार पित्रा डेवरा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। ये सवाल पूछेगा आपसे कि पित्रा डेवरा शैली क्या है, तो संगमरमर में सोने तथा कीमती पत्थरों की जड़ावट है, शैली का प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है आ गया, इसी को बोलते हैं परनिचकारी या पिट्रा डेवरा। निम्न में से किससे संबंधित है? तो इसमें ध्यान रखना है कि दीवारों में अर्ध कीमती पत्थर जड़कर फूलों की नक्काशी करना, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये 2020 में पूछा गया था BPSC के द्वारा, ठीक है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर आप इसे पढ़ सकते हैं। मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ अर्थ था, जो बटाई शब्द है इसका अर्थ क्या था? तो लगान निर्धारण का तरीका था, लगान निर्धारण का तरीका था। देख लीजिए, मध्यकाल में बटाई शब्द का तात्पर्य लगान निर्धारण की एक पद्धति थी जिसमें वास्तविक उपज का बंटवारा राज और कृषक के बीच होता था। शेरशाह सूरी ने लगान निर्धारण के लिए तीन प्रणालियां अपनाई थी, नस्क या मुक्तई अथवा कनकूत, दूसरा नकदी अथवा जब्ती, तीसरा गल गल्ला बख्शी या बटाई। बटाई के तीन प्रकार की होती थी, खेत बटाई, लंक बटाई और रास बटाई, ठीक है। अगला पॉइंट है, किस मुगल शासक ने चित्रकारी के लिए कारखाने बनवाए? तो किसके द्वारा बनवाया गया है? तो बनवाया गया है हुमायूं के द्वारा। इसे आप पढ़ लीजिए एक बार, क्योंकि इस क्वेश्चन में जो है ना आपके BPSC कुछ आंसर दिया है जबकि घटना चक्र कुछ और दिया है। जो BPSC इसे अकबर मानता है जबकि घटना चक्र इसे ए माना है। तो एक बार पढ़ लीजिए। हुमायूं ने चित्रकारी के लिए कारखाना कारखाना एनसीईआरटी के अनुसार निगार खाना, जबकि अन्नू मनुजा की पुस्तक a critical study of Mughal painting during Akbar's reign के अनुसार तस्वीर खाना बनवाया था, जो उसकी पुस्तकालय से जुड़ा था। ज्ञातव्य है कि बिहार लोक सेवा आयोग ने अपने उत्तर पत्रक में जो इसका आंसर क्या माना है, बी माना है, अकबर माना है। नेक्स्ट है कि दास्तान ए अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया है? तो इसे आप लोग पढ़ लीजिए, इसका आंसर नहीं दिया गया है। अकबर ने अनेक ग्रंथों को चित्रित करवाया, इनमें सर्वप्रथम दस्तान ए अमीर हमजा है। यह हुमायूं के काल में चित्रित होना आरंभ हुआ और अकबर के शासनकाल में पूर्ण हुआ। बदायूं और शाह नवाज खां के अनुसार इसे तैयार करने में लगभग पंद्रह वर्ष लगे और पहले मीर सैयद अली तथा बाद में अब्दुल समद की देखरेख में प्राय पचास चित्रकारों ने इसे तैयार करने में हिस्सा लिया। करीब चौदह सौ चित्र इसमें है। यह ग्रंथ फारसी नायक अमीर हमजा मोहम्मद साहब के चाचा के वीरतापूर्वक कारनामों का उल्लेख करता है। तो इसका आंसर ए और सी आपके दोनों हो जाएगा, ए और सी दोनों तो हो जाएगा, ए हो जाएगा अब्दुल समद और मीर सैयद अली हो जाएगा, ठीक है। अगला पॉइंट है कि यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश किसके द्वार में हुआ था? अच्छा पॉइंट है, यूरोपीय चित्रकारी, यूरोपियन पेंटिंग का प्रवेश किसके दरबार में हुआ था? तो आपको ध्यान रखना है, ये आपके अकबर के शासनकाल में हुआ था, अकबर के शासनकाल में हुआ था। इसमें था कि व्यक्ति विशेष का चित्र पर फोकस किया जाता था और दृश्य में जो आगे वाला वस्तु होता था उसे छोटा दिखाया जाता था। बाकी से आप लोग पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है कि दसवंत और बसावन प्रसिद्ध चित्रकार मुगल सम्राट के राज दरबारी थे। तो किसके राज दरबारी थे? तो अकबर के राज दरबारी थे, अकबर के राज दरबारी थे, ठीक है ना। यहाँ पर आप इसे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है कि मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्ष बिंदु पर थी? तो जहांगीर के समय अपने शीर्ष बिंदु पर थी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि स्थापत्य कला जो है अपने शीर्ष बिंदु पर शाहजहां के शासनकाल में थी। जब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? जब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो अकबर की उपज थी। अकबर के शासनकाल में भू राजस्व वसूली के लिए जब्ती प्रणाली का प्रचलन हुआ, जो भूमि सर्वेक्षण, भू राजस्व निर्धारण के लिए दस्तूरल अमल तथा जब्ती खसरे की तैयारी पर आधारित थी। राजस्व के अधिकतर भूभाग में यह प्रणाली प्रचलित थी। इसके अतिरिक्त अकबर के समय कानकुत तथा आईने दहसाला जैसी अन्य भूराजस्व प्रणालियाँ भी प्रचलित थी। नेक्स्ट है कि यह कथन किसका है कि अकबर के शासन में इलाहाबाद में 40 स्तंभ युक्त मंजिल के निर्माण में 5000 से 20,000 लोगों ने 40 साल तक काम किया। तो ये किसका कथन है? ये कथन आपके विलियम फिंच का है, विलियम फिंच का है। कश्मीर का अकबर नाम से प्रसिद्ध सुल्तान था, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है सुल्तान जैनुल आबेदीन है, ठीक है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो अस्पा एवं सी अस्पा प्रथा किसने शुरू की थी? इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दो अस्पा एवं सी अस्पा प्रथा किसने शुरू किया था? तो ये शुरू किया गया है जहांगीर के द्वारा, जहांगीर के द्वारा शुरू किया गया है। यहाँ पर आप देख लीजिए, दो अस्पा का मतलब क्या होता है? इनमें मनसबदारों को अपने सवार पद के दुगने घोड़े रखने पड़ते थे। सी अस्पा का मतलब है कि मनसबदारों को अपने सवार पद के तीन घोड़े, तीन गुने घोड़े रखने होते थे। दोनों पॉइंट याद रखिएगा ध्यान से, आपसे पूछा जा सकता है। ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ कौन था? तो कांधार था, ठीक है, कांधार आपके था। अगला पॉइंट है, दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था। दिल्ली के लाल किले का निर्माण जो है शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। यहाँ पर देख लीजिए, 1638 में जो आपके है इसकी स्थापना किया गया था, है ना, निर्माण शुरू किया गया था। साथ ही आपको याद रखना है कि जो आपके लाल किला है उसका जस्ट सामने में ये लाल किला है और इस साइड में जो है आपके जामा मस्जिद है, उसका भी निर्माण कौन करवाता है? तो शाहजहां ही करवाता है, शाहजहां ही करवाता है, ध्यान से याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्ण युग कहा है? तो ए एल श्रीवास्तव ने बोला है, शाहजहां के शासनकाल को मुगल का स्वर्ण युग बोला है। औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है दारुल इस्लाम, दारुल इस्लाम इसका अर्थ है। औरंगजेब सर्वोपरि एक उत्साही सुन्नी मुसलमान था। उसकी धार्मिक नीति सांसारिक लाभ के किसी विचार से प्रभावित नहीं थी। उदार धारा के विरुद्ध सुन्नी कट्टरता के समर्थक के रूप में राज सिंहासन प्राप्त करने वालों की हैसियत से उसने कुरान के कानून को कठोरता से लागू करने का प्रयत्न किया। इस कानून के अनुसार प्रत्येक धार्मिक मुसलमान को अल्लाह की राह में मेहनती कर, अल्लाह की राह में मेहनत करनी चाहिए, या दूसरे शब्दों में तब तक गैर मुसलमानी देशों दारुल हर्ब के विरुद्ध धर्म युद्ध करना चाहिए। जिहाद का मतलब क्या होता है? धर्म युद्ध करना चाहिए जब तक कि इस्लाम के राज के रूप में परिवर्तित नहीं हो जाते।
पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ है? तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ है, जो सिख धर्म के दसवें गुरु हैं, ठीक है। इनका जन्म कब हुआ था? तो सोलह सौ छियासठ में हुआ था पटना में। और साथ ही आपको ध्यान रखना कि इनकी मृत्यु जो है सात अक्टूबर सत्रह सौ आठ को नांदेड़ महाराष्ट्र में हुआ था। मुगल प्रशासन में मुहतसिब था, तो मुहतसिब क्या था? तो लोक आचरण अधिकारी था, लोक आचरण अधिकारी था। मुगल प्रशासन में मदद ए मास इंगित करता है, तो किसे इंगित करता है? विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि को इंगित करता है, तो बे इसका राइट आंसर हो जाएगा। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? उसका नाम क्या है? तो मोहम्मद शाह उसका नाम है, मोहम्मद शाह उसका नाम है। शाहजहां के द्वारा बनवाए गए प्रसिद्ध मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक मोहम्मद शाह था, क्योंकि इसके काल में नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में भारत पर आक्रमण किया। नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में भारत पर आक्रमण किया और करनाल युद्ध में मुगल सेना को पराजित किया। याद रखिएगा करनाल युद्ध। समकालीन लेखक आनंद राम मुखलिस के अनुसार नादिर शाह ने अपने साथ साठ हजार रुपये, कई हजार अशरफिया, एक करोड़ रुपये का सोना, पचास करोड़ के जवाहरात, कोहिनूर तथा तख्त ए ताउस मयूर सिंहासन भी ईरान ले गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को वजीर गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल होने नहीं दिया? तो किसे दाखिल होने नहीं दिया था? तो शाह आलम द्वितीय को, शाह आलम द्वितीय को दाखिल होने नहीं दिया था, ठीक है ना। इसे आप एक बार पढ़ लीजिए कि शाह आलम द्वितीय का कार्यकाल 1759 से 1806 तक था। उसका वास्तविक नाम अली गौहर था। अपने पिता आलमगीर द्वितीय की मृत्यु के समय वह बिहार में था। यद्यपि उसे मुगल बादशाह घोषित कर दिया गया, किंतु मुगल दरबार की गुटबाजी के चलते वह बिहार में रहा और दिल्ली का सिंहासन 1760 ईस्वी से 1771 तक खाली पड़ा रहा। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में मराठों की सहायता से वह दिल्ली पहुंच, पहुंच सका और शाह आलम द्वितीय के समय में ही दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया, है ना, 1803 में। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय चित्तौड़ का शासक कौन था? इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय चित्तौड़ का शासक कौन था? तो राणा रतन सिंह था, राणा रतन सिंह था, ठीक है। इसी में आप जो पद्मिनी वाला कहानी है पढ़ते हैं, है ना।
मुगल प्रशासन में मुख्य काजी था। मुगल प्रशासन में जो मुख्य काजी था इसका क्या काम था? तो एक तरीके से मुख्य न्यायाधीश था, इसका काम करना, इसका काम था न्याय करना, न्याय करना इसका काम था, ठीक है ना। आपको याद होगा कि मोहम्मद बिन तुगलक ने मुख्य काजी किसे नियुक्त किया था? तो इब्न बतूता को, है ना, जिसका संबंध कहाँ से था? तो मोरक्को देश से उसका संबंध था। तो मुख्य काजी या काजी उल कुजात एक प्रधान काजी था तथा न्याय विभाग का प्रमुख होता था। भारत में मुगल वंश का संस्थापक कौन था? तो भारत में जो मुगल वंश है उसका संस्थापक आपका बाबर है, है ना। कब करता है? तो 1526 ईस्वी में करता है, पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद। अगला पॉइंट है कि खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? तो जो खिलजी वंश है उसका प्रथम शासक है जलालुद्दीन खिलजी। और खिलजी वंश की स्थापना कब होता है? तो 1290 में होता है। 26 जून पंद्रह को शेरशाह एवं हुमायूं के बीच युद्ध कहाँ लड़ा गया? तो चौसा में लड़ा गया था। कहाँ लड़ा गया था? चौसा में लड़ा गया था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। इसमें शेरशाह आपका विजय रहता है। अली गौहर का बिहार अभियान किस वर्ष समाप्त हुआ? तो 1759 में आपके समाप्त होता है। मुगल सम्राट अली गौहर ने 1759 में बिहार पर आक्रमण किया, पटना स्थित अंग्रेज फैक्ट्री में राज्याभिषेक किया और अपना नाम शाह आलम द्वितीय रखा। इसके समय में ही पानीपत का तृतीय युद्ध 1761 तथा बक्सर का युद्ध 1764 लड़ा गया। साथ ही आपको याद रखना है कि जो प्लासी का युद्ध होता है सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ सत्तावन में आपके होता है। ज्ञान दीपक नामक पुस्तक की रचना किस महान संत ने की है, किसके द्वारा किया गया है? तो दरिया साहिब के द्वारा किया गया है, दरिया साहिब के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है कि इनमें से किसने भारत में फारसी त्यौहार नौरोज की शुरुआत की है? जबकि जो नौरोज है इसकी शुरुआत भारत में किसके द्वारा किया गया था? तो ये बलबन के द्वारा किया गया था, बलबन के द्वारा किया गया था। जो आपके बलबन है इसका शासनकाल बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी तक इसका शासनकाल रहता है। जो बलबन है अपने दरबार में सिजता और पाबोस प्रथा की शुरुआत करता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो नौरोज है ये आपके ईरानी त्यौहार है, ये ईरानी त्यौहार है। नाथपंथियों, सिद्धों और योगियों ने भक्ति धर्म को किस क्षेत्र में लोकप्रिय बनाया? तो ये बनाया गया है उत्तर भारत में, उत्तर भारत में बनाया गया था। फुतुहात ए आलमगीरी किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखा गया है ईश्वरदास नागर के द्वारा लिखा गया है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है तो विचार कर लीजिए। भारत में बाबर के आगमन के कारण उपमहाद्वीप में बारूद का आगमन हुआ। तो देखिए बारूद का आगमन पहले ही हो चुका था, आप विजयनगर साम्राज्य में देख सकते हैं। क्षेत्र की वास्तुकला में मेहराब और गुंबद का परिचय हुआ, ये भी पहले हो चुका है सल्तनत काल में। प्रदेश में तैमूरिड राजवंश की स्थापना हुई, युद्ध में तोपों की शुरुआत हुई। तो ये दोनों पॉइंट आपका ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तीन और चार हो जाएगा। यहाँ पर आप इसे पूरा पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित में से किस बंदरगाह को मुगल काल के दौरान बाबुल मक्का, मक्का का द्वार कहा जाता था? तो किस बंदरगाह को बोला जाता था? तो सूरत बंदरगाह को बोला जाता है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि सल्तनत काल में सार्वजनिक वितरण प्रणाली किसने प्रारंभ की थी? सल्तनत काल में जो है सार्वजनिक वितरण प्रणाली जो पीडीएस है किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो आपको याद होगा ये शुरू किया गया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ताकि जो उसके राज है उसके राज में सामान का रेट आपके कम रहे। सन पंद्रह सौ पैंसठ में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया? तो पंद्रह सौ पैंसठ में आपको याद रखना है जो युद्ध लड़ा गया है उसे बोलते हैं तालीकोटा का युद्ध। क्या बोलते हैं? तालीकोटा का युद्ध, और इसी को बोलते हैं राक्षसी तगड़ी युद्ध भी बोला जाता है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर इसे आप पूरा पढ़ सकते हैं, एक बार पढ़ लीजिए। पंद्रह सौ पैंसठ में तालीकोटा के प्रसिद्ध युद्ध बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर की संयुक्त सेना, जो बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा, बीदर एक साइड, जबकि जो विजयनगर की सेना आपके एक साइड रहती है, इसमें विजयनगर की आपके हार हो जाती है, जबकि बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और बीदर की जीत होती है। इसके बाद जो आपके हम्पी शहर है उसे पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया जाता है, ठीक है, पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया जाता है। और बाद में जो है विजयनगर साम्राज्य की राजधानी को भी ट्रांसफ़र किया जाता है। और आपको बता दें कि इस युद्ध में जो है विजयनगर साम्राज्य के एक योग सेनापति थे राम राय, इनकी मौत हो जाती है। दीन ए इलाही किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो ये प्रारंभ किया गया था अकबर के द्वारा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कब किया गया था? पंद्रह सौ बेरासी में किया गया था। तो टोटल एक सौ दस प्रश्न को डिस्कस किया गया है। अगर वीडियो आप सभी को हेल्पफुल लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। इसके बाद आधुनिक भारत को हम लोग डिस्कस करेंगे, वो भी आपके पार्ट बाय पार्ट आपके अपलोड किया जाएगा। Thank you.